हेलो एब्रीवन वेलकम टू स्टडी डाइम विथ न्यू इन्फॉर्मेटिव वीडियो यूपी पीस्ती से जो आरो एरो की जो वैकेंसी आती है उसमें जो आपका प्रमोशन होता है वो कैसे होता है कितने साल में आपका जो प्रमोशन है वो होगा सेलरी कितनी बढ़ती है प्रमोशन के साथ साथ अगर आपका प्रमोशन नहीं हो रहा है तो सेलरी बढ़ेगी या नहीं बढ़ेगी और आपका जो प्रमोशन है वो कहां तक हो पाएगा किस पद तक हो पाएगा क्या आप विसेज सचे वो बन पाएंगे तो यही सारी जो detail हैं वो यहाँ पर हम देखने वाले हैं कि जो RO, ARO हैं वो promotion पाकर आखिर कहां तक पहुंच सकते हैं किस पद तक वो पहुंच सकते हैं तो जैसा कि आपको पता है कि इसकी जो vacancy है वो UPPSC से आती है और अभी इसकी vacancy आई हुई थी इसका जो exam है एक अगस्त को प्रस्तावित है और अगर situation सही रहती है जैसा कि आप जानी रहे हैं अभी हालात तो आपका जो ये paper होने वाला है ये एक अगस्त को हो जाएगा और बहुत अच्छी जॉब है सारे इसमें चीजे मिलती है आपको सारी सुपधाय मिलती है और guested officer की job है तो काफी अच्छी जॉब है तो चलिए अब बात करते हैं इसके बारे में तो आपको चानकारी होगी क कि जब आपकी जो ये vacancy आती है तो इसमें जो आपका PCS जो है लोक सिवा आयोग ये आपका paper करवाता है और pre होता है इसके बाद means होता है प्री आपका 120 नंबर का GS वगेरा होता है sorry 140 नंबर का GS होता है आपका ठीक है 140 नंबर का GS होगा और 60 नंबर की आपकी Hindi होगी और means में आपसे 400 नंबर का जो है exam होगा और सारी detail जो इसका syllabus है वो आपको link जो है description में मिल जाएगा उससे भी आप देख सकते हैं और आपकी जो final cutoff है वो इस 400 नंबर से बनती है और फिर इसके बाद आपका जो selection है जो उत्तर प्रदेश का सचवाला है जहाँ पर आपको पता है मु जो चुनाव आयोक्त है यहाँ पर यह सारी चीज़ें आपका प्रमोश्य जो आपकी नियुक्ति है वो हो जाती है ठीक है तो इन सब आफिसों में होती है फिर आपकी priority के उपर भी है कि आप लोग से वायोक्त चुनना चाहते हैं या सचवाला है और उम्मीद है कि आप सच सेलेक्शन जो पाएंगे वो आरू पे पाएंगे है ना ऐसा नहीं है कि आरू पे अगर सेलेक्शन नहीं हुआ है तो फिर आपको प्रमोशन अच्छा नहीं मिलेगा प्रमोशन वैसे ही मिलेगा कोई उसमें भेदवाओ नहीं होता है सारी चीज़े लाइन से चलती जाती है लेकिन अगर आप RO पे direct selection पा गए है ना इसके लिए भी क्या होता है कि RO की जो cutoff है वो थोड़ी ज़्यादा जाती है और थोड़ी जो कम number है और O level जो है मांग लेते हैं तो यह RO के लिए आपकी cutoff थोड़ा कम चली जाती है फर्क सिर्फ इतना होता है और कुछ फर्क नहीं हो होता है तो आप पढ़ाई अच्छी करेंगे मेहनत के साथ करेंगी तो आप RO की जो cutoff है वो clear कर लेंगे और आप जो सचवाले है वहां पर joining पा लेंगे तो इनकी जो प्रमोशन होता है इनका तो RO से SO में होता है अनुभाग अधिकारी इसके बाद अनुभाग अधिकारी से आनुशच्यू फिर उट सच्यू फिर सही सच्यू और फिर लास्ट में SS यानि कि Special सच्यू जो है विशेश सच्यू वहां तक Special Secretary वहां तक आपका जो प्रमोशन होता है तो इसी की सारी डिटेल आपको यहां पर हम बताने वाले ठीक है तो सबसे पहले हम बात करेंगे कि आपका जो RO, ARO है इसका प्रमोशन कहा तक होगा, किस पत तक होगा, फिर किस पत तक आप पहुंच सकते हैं और जो तीसरी चीज़ है कि रेटायर होने तक आप किस पत तक पहुंचाएंगे, है न, और आपकी जो सेलरी वगएर है, वो कैसे क्या बढ़ती है, यह जारी चीज़े, ठीक है, तो देखिए, अगर आप हम RO से ही लेकर चलेंगे, और अगर आप ARO में सेलेक्ट होते हैं, तो देखिए, आपका जो RO से SO में आपका प्रमोशन होगा, तो RO से ASO जो है आपका, यानि कि अनुभाग अधिकारी, यहां तक पहुंचने में, आपको काफी समय लग जाएगा, लगभग जो आपको समय लगेगा, वो तीन से पांस साल के बीच में, आपका जो समय है, वो लग इसमें ARO से RO में पहुंचने के लिए, आपको जो दो से तीन साल का समय है, वो टाइम आपको लगने वाला है, लिकिन जब समीच्छा अधिकारी से आप अनुभाग अधिकारी में प्रमोशन पाएगे, तब आपका जो टाइम है, वो ज्यादा लगता है, आठ से दस साल के लगबग आपका जो टाइम है, वो इसके बीच में प्रमोशन में आपको लग जाएगा, फिर बाकी आगे जो प्रमोशन है काफी जल्दी-जल्दी होते जाते हैं, यहां से आपका अनुसच्यू, अनुसच्यू से उप्सच्यू, उप्सच्यू से सहीक्पसच्यू, फि व उसी सा पेच में आपके प्रमोशन वो होते है तो अगर आपका प्रमोशन नहीं बहुता है तो आपकी जो कुछे सेलरी है वो अगला जो प्रामोशन उसके अनुसार बढ़ जाएगी माल लिजे आप ही का कोई बैच का कोई है उसका प्रमोशन हो गया है ऐसो के लिए और आपका नहीं हुआ है इस बैच में आपका नहीं हो पाया है तो आपकी जो सेलरी है वो इसी के अनुरूप कर दी जाएगी इसको चंवन सो ग्रेट पे मिलने लगेगी तो आपको भी चंव बती जाती है उसमें ऐसा नहीं कि आपका प्रमोशन नहीं हो रहा है तो सेलरी नहीं बढ़ेगी तो ये बात आप समझ गयोंगे कि आपको जो सबसे ज़्यादा टाइम लगता है प्रमोशन में वो समीच्छा अधिकारी से अनुभाग अधिकारी बनने के बीच में 8-10 साल क जो समय है वो टाइम पिरियड रहता है 8-10 साल आपको लगने वाला है और बाकी में तो 2-3-4 साल आपका लगेगा अब बात आती है कि आपका जो प्रमोशन है क्या विसेश सचीव तक हो जाएगा क्या जोइंट सेकेटरी जो है वहाँ तक हो जाएगा तो ऐसा बिलकुल नह जाती है तो अगर आपका मानली जी सेलेक्शन ही 40 पर हुआ तो आपकी नौकरी तो सिर्फ 20 साल की बचेगी और आप आरो में सेलेक्ट हुए या ए आरो में तो 8-10 साल यहाँ और फिर अंडर सेकेटरी पहुंचेंगे तो आप कैसे उप सचीव सचीव विसे सचीव तक अगर आपका जो सिलेक्शन है अगर आपका सिलेक्शन वह 25 साल की एज में हो गया मतलब 25 के पहले हो गया 25 साल के पहले आपका जो सिलेक्शन है वहो जाता है तो बहुत अच्छी बात है आप जो है जो है जो है जुआन्ट सेकेटरी या स्पेसल सेकेटरी वहां तक जाएंगे और ये 21-22 की एज के लिए ही है ऐसा नहीं कि आप 40 की एज में कर लें 21-22 की एज तक हैं तो आपकी नौकरी भी 30-35 साल तक रहेगी तो विशे सच्चिव तक पहुंचने के आपकी चांसिस बहुत जादा बढ़ जाते हैं माली जे आपका जो सेलेक्शन है वो 25 के बाद हुआ है तो फिर आप जो है जो DS है उपसचिव तक आपके पहुंचने के प्रमोशन की चांसिस जो है वो रहते हैं और अगर 30 के पार में आपका जो सेलेक्शन है वो हो रहा है 30 प्लस आपकी एज हो गई है तो आप अंडर बाद होता है माकी तो यह आपके लिए भी अच्छा है कि नौकरी तो लीजिए इसके साथ साथ आप जो है कम एज में नौकरी लीजिए अगर आपकी एज ज्यादा हो गई तो कोई बात नहीं है नौकरी ले लिजिए लेकिन अगर आभी आप 20, 18, 19, 21 के साल के हैं तो बहु यहां से आपकी सेलरी भी बहुत अच्छी खासी हो जाती है और अनुभाग अधिकारी जो है यहां से आपकी जो सेलरी है वो 400 ग्रेट पे की हो जाती है अनुभाग अधिकारी से तो यहां तक आपकी जो 4800 ग्रेट पे रहती है यहां ARO में 1600 ग्रेट पे रहती है आपकी और selection हो जाएगा promotion के उतने ज्यादा chances जो हैं वो आपके रहते हैं जो आप हैं विसे सच्यों या सायूक की सच्यों तक तो आप पहुंची जाएंगे हर हाल में अगर आपका 21-22 की age में हो जाता है और जो इनका promotion होता है मतलब जो लोग यहाँ पहुंचते हैं यह तो direct RO की भरती है RO की लेकिन उपर जो अदिकारी क्या सारे promotion से पहुंचते हैं तो ऐसा नहीं है RO की थूरू भी पहुचते हैं जैसा कि RO या RO है प्रमोशन की थूरू डेरेक्ट जो PCS है उसकी थूरू भी इनकी भरती होती है PCS की थूरू भी यहां इनको विभाग दिये जाते हैं और IS की थूरू भी होता है लेकिन जो RO होगा वो आपका VCS सची हो जो है इसके उपर उसका प्रमोशन नहीं हो पाएगा यहीं तक यह लास्ट है ठीक है पकी IES बगएरा यहां से सुरू करते हैं और उपर तक जाते हैं उनका प्रमोशन बगएरा होता है ठीक है तो लेकिन जो आपको बताया कि तीन तरह से इनमें जो इतने साल में होगा और सेलरी जो है वो कैसे बढ़ती है सेलरी आपकी यहां से बता दिए कि चाउवन सो ग्रेट पे की होने लगती है और फिर आपकी चाउवन सो के बाद चाउचट सो चैतर सो और अगर आपका प्रमोशन नहीं भी होता है क्योंकि उपर पद जो है वो के बराबर ऐसा नहीं कि आपके साथ में सेलक्षन हुआ था और उसको चाचट सो का मिलने लगा और आप चंवन सो पे अटके हैं ऐसा नहीं होगा आपको भी सेलरी उतनी ही दी जाएगी बस पद नहीं है वहाँ पर खाली इसलिए आपको जो है प्रमोशन नहीं दिया गया बागी आपकी सेलरी बढ़ा दी जाती है तो यहाँ पर सारी डिटेल आपको बता दी गई है कि कैसे क्या प्रमोशन होता है कितना टाइम लगता है सिर्फ यहां से यहां पहुचने में आपको ज्यादा टाइम लगता है इसके बाद बहुत जल्दी जल्दी जो है प्रमोश हो जाते हैं तो मेरी आपसे उम्मीद है आप लगातार पढ़ाई कर रहे होंगे और ARO में नहीं बलकि आप ARO में सेलेक्शन लेंगे और सचवाले में जो अपनी नुक्री है वो बिलकुल पक्की कर लेंगे और अगर आपका कोई सजेशन हो आपका कोई कन्फूशन हो तो कमेंट सेक्शन के माध्यम से आप बता सकते हैं थैंक्यू मिलते हैं नई इंफॉर्मेटिक वीडियो के साथ